आपकी तक्रीरे काफी टीवी पर बे देखी है पीस टीव पर कलकत्य में और अमने ऐसा पाये कि आप इसलाम के अलावा हिंदू सास्त्रों में भी आपकी बहुत बड़ी आस्ता और बहुत बड़ी रूची रखते हैं मेरे में यह जाने की उत्सुक्ता है कि आपकी यह उत्सुक्ता हिंदू साथ के पुर्ती कब आई और क्यों आई इसके वी से मैं मुझे आप से तोड़ा रिवाब भाई साब का सवाल है कि उन्होंने मुझे टीवी पे कलकता में कई बार देखा है और यह जाना है कि इसलाम के इलावा मैं दिगर मसाइब के बारे में बात करता हूँ और हिंदू धार में किताबों के बारे में भी मैं इल्म रखता हूँ तो यह पूछना चाहते हैं यह खोईश कब आई और कैसे आई मैं जब मेरा मेडिकल कॉलेज में था तो मैं मुतास्फिर हुआ एक शक्स जिनका नाम था शेक अहमद दिदाद वो सौट आफरिका के थे और वो इसलाम और इसाई मजभ पे महरत रखते थे जब उनकी तक्रीड सुना तो मैं उनके से मुतास्फिर हुआ और मैं ने खुरान और बाइबल कानल, हमदलिल्लuh इसल किया, तो सब से पहले मैं इसल में इसल अभईल के बारे में इसलाम, और इसाईत के बारे में और जब मैं उनसे मिला उन्होंने का कि इसलाम और इसायत पे कई लोग तकीर कर चुके और कई किताबे लिख चुके लेकिन हिंदू मधब और इसलाम के बारे में बोच्चंद किताबे है उन्होंने दर्खास की कि बेटा इसायत के इलावा दिगर मजाहिब के बारे में मुताला कीजिए और उनको भी बेगाम पोचाईए और जब कुरान मजीद की मैंने आयत पड़ी कुरान मजीद में अल्ला ताला इश्वर कहते है सुलेल इमरान में तुरा नम्र तीन आयत नम्र चौश्ट में आओ अम उस बात की तरफ जो आप और हम में यकसा है सबसे पहली बात क्या है अल्ला नाबुदा इल्ला कि हम सिर्फ एक इश्वर की अबादत कले वल्ला नुश्य का भी शैया हो कि हम आपस में किसी को शरिक न करे वल्ला यत तखीजबाद दुनबाद दन अर्बाबन विनिल्ला तो हम आपस में किसी को रब ना कहे अगर वो ना माने आप शादतों कि आप मुस्लिम है तो जब मैंने कुरान मुझीद के आयत पड़ी जिसमें लिखा है कि जब ही भी आप गेरों से बात करते है तो उस बात की तरफ आओ जो उन में और हम में यकसा है और मदभी किताब में यकसानियत भी है तो मैं कहता हूँ कि कमस कम यकसानियत के उपर तो हम अमल करे जो डिफरेंसिज है वो कल डिसकस करेंगे डिफरेंसिज तो है मैं यह नहीं कहता हूँ डिफरेंसिज नहीं है लेकिन जो यकसानियत है जो आपके किताब धारमी किताब और हमारी किताब में यकसा है तो कमस कम उसके उपर तो अमल करे तो ये सोच लेके शेख दीदा से मतासिर होके और कुरान मजीद की आयत सूरा नमबर तीन आयत नमबर चौसट जब मैं मेडिकल कॉलेज में था मैंने शुरू किया ये मेरा मिशिन और फिर मैंने तैकीख करने लगा इसायत मधब का तो इतने अच्छे से मुताला किया ता शेक एहमद इदाद ने कि मुझे ज़्यादा तैकीख करने की झरुबत ने पड़ि कि हम सिर्फ एक इश्वर एक बगवार एक अल्ला की अबादत करे तो जब कुरान मजीद में लिखा एका यक्सानियत में सबसे एहम है कि एक खुदा तो मैं दूनने लगा कि हिंदू मजब के किताब में खुदा के बारे में क्या लिखा है जब पढ़ने लगा तो मुक्तलिफ किताबे थे मुक्तलिफ स्कॉलर्स थे मुक्तलिफ स्कॉलर्स को पढ़नी के बाद पता चला कि एक होता है कि मजब को जानना किताबों के जरीए और एक मजब के मानने वालों के जरीए कभी भी मख़ब को जानने के लिए मख़ब के मानने वालों को मत देखो हो सकता है वो मानने वाले खुद नहीं जानते कि उनका मख़ब क्या कहता है तो मख़ब को जानने के लिए सबसे बहतरी तरीका है कि मख़ब की किताबों का मुताला करे तो मैंने हिंदू मजब के किताबों का मुताला करना शूरू किया वेद का, उपनिशत का, भगवत गीता का, रामाएन का, माँ भारत का जब मुताला करने लगा तो आम तोर पे जब हम पूछते हैं हिंदू से सबसे पहली बात कमीगी कि फिर्म माने आम हिंदू से पूछते हैं कि कितने भगवान में आप मानते हैं तो कुछ हिंदू कहेंगे तीन, कुछ कहेंगे सव, कुछ कहेंगे हजार, कुछ कहेंगे तेतीस क्रोर लेकिन अगर आप एक विदूवान हिंदू से पूछेंगे जो अपने हिंदू मजभ का मुताला कर चुका है मजभी किताबों का मुताला कर चुका है वेद पड़ चुका है तो वो कहेंगा कि हिंदू को सिर्फ एक खुदा में मानना चाहिए तेकिन आम हिंदू मानता है फिलोसफी जिसे कहते है पैंथियिजम आम हिंदू कहता है कि सब कुछ खुदा है पेड़ खुदा है चांद खुदा है सूरज खुदा है इनसान खुदा है साप खुदा है हम मुसल्मान कहते है सब कुछ खुदा का है पेड़ खुदा का है चांद खुदा का है सूरज खुदा का है इनसान खुदा का है साब खुदा का है तो ये एहम फरक है आम हिंदू और आम मुसल्मान में आम हिंदू केता है सब कुछ खुदा है हम मुसल्मान केते है सब कुछ खुदा का है तो ये फरक है सिर्फ का का अगर ये का के फरक मुटा ले तो हम हिंदू और मुसल्मान एक हो जाएंगे कैसा करना चाहिए ताला विला कलिमतिन स्वाइं बेन बेनकुम आओम उस बात की तरफ जो आप और हम में यक्सा है तो जब मैं हिंदू मदब की किताबों का मुताला करने लगा तो एक एहम किताब का नाम है उपनिशद उपनिशद में लिखा है चंदो के उपनिशद चैप्टर नंबर 6 तक्षर नंबर 2 श्लोका नंबर 1 में एक कम इविदितियम खुदा एक है दूसरा नहीं है जब हम पढ़ेंगे स्विता स्वितार उपनिशद चैप्टर नंबर 6 श्लोका नंबर 9 में नाचस्यकसिज जनितान चदिपा ये संस्कृत कोटिशेने जिसके मानी है उस खुदा उस इश्वर का कोई रब नहीं उस इश्वर के कोई वालदिन नहीं उसके उपर कोई नहीं है उसकी वालदा नहीं उसके वालब नहीं है लिकाई सिता सिता रुपा निशद में चैप्टर नमबर चार श्लोका नमबर 19 में नत्यस्ति पतिमा अस्ति उस इश्वर की कोई प्रतिमा नहीं प्रतिमा सांस्कृत में होता है अक्स, फोटोग्राफ, पेंटिंग, पिच्चर, आइडल, स्टैच्यू नत्यस्ति पतिमा अस्ति उस इश्वर की कोई प्रतिमा नहीं, कोई अक्स नहीं, कोई पिच्चर नहीं, कोई फोटोग्राफ नहीं, कोई पेंटिंग नहीं, कोई आइडल नहीं, कोई स्कल्प्चर नहीं, कोई स्टैच्यू नहीं और यह आप आगे पढ़ेंगे यह वही चीज लिखावा यजूर वेद में वेद हिंदू मजब की सबसे उची किताब है यजूर वेद में लिखा है चैप्टर नमबर 32 श्लोका नमबर 3 में नातस्य पतिमा अस्ती उस इशुवर की कोई पतिमा नहीं कोई अक्स नहीं, कोई फोटोग्राफ नहीं, कोई पेंटिंग नहीं, कोई पिच्चर नहीं कोई स्टैचू नहीं, कोई आइडल नहीं, कोई स्कल्प्चर नहीं तो जब हो हिंदू मजब की किताबों का मताला करते पता चलता है हिंदू मख़बी किताब में भी लिखा है खुदा एक है उस खुदा का कोई अक्स नहीं और भामस फुत्रा जो हिंदूइजम का है वो एककम ब्राहम दियोत्या नास्ते नेना नास्ते किंचन भगवान एक ही है दूसरा नहीं है नहीं है नहीं है जरा भी नहीं है There is only one God, not a second one Not at all, not at all, not in the least bit तो इस जरीये से मेरा मुताला शुरू हुआ सबसे पहले देखिए करने लगा मैं कि हिंदू मजब की किताब में इश्वर का क्या जिकर है भगवान का क्या जिकर है और पता चला जिस तरीके से कुरान मजद में लिखा है खुदा एक है वही लिखा है हिंदू मजब किताब में जिस तरीके कुरान में लिखा है कोई अक्स ने वही लिखा है हिंदू मजब में जिस तरीके कुरान मजद में लिखा है ना वो किसी से जना है Na किसी को जनता है वोजी चीज़ ली लिए हिंदु मखभी किताब में तो मैंने का जो यक्सा है तो इसके ओपर अमल क्यूं ना करे तो इस तरीक के से मेरे तहकीक शुरू ही और आस्ते आस्ते तहकिक के बाद पता चला कि हिंदू मख़ब में भी लिखा हुआ है कि आउतार आने वाले है आउतार लोग समझते है कि भगवान एक इनसान का रूप लेता है ये एक मानी है लेकिन सही मानी है अओ संस्कृत में मतलब भगवान खुद नहीं भगवान किसी को भेशता है तो आउतार के सही मानी है जैसे हम कहते हैं पैगंबर तो भगवान ने इश्वर ने कई पैगंबर भीजे और आखरी पैगंबर का जिकर हिंदू मख़बी किताब में है कई किताबों में वेद में हैं उपनिशद में हैं कई मिसाल दूँगा एक कलकी पुराना में लिखा है कि आखरी जो आउतार आने वाले आखरी पैगंबर वो कलकी आउतार है उनके वालिद का नाम है विश्नु यास विश्नु मतलब खुदा यास मतलब नौकर खुदा का नौकर अरभी में करिंगत हो जाता है अब्दूल्ला जो नाम था मुम्मद स्लिल्ला के वालिद का उसके वालिदा का नाम है सुमती मतलब शान्ती अमन अरभी में हो जाता है आमिना जो मुम्मद स्लिल्ला के वालिदा का नाम था इसमें लिखा है कि इन्हें वही आएंगी एक केव में एक गारे में जो मुहमद صلی اللہ علुंब गारे गिरा में आई थी उन्हें वही आईगी रात के वक्त वो बाद में जाएंगे नौट वर्ट और फिर वापिस आईगे मुहमद صلی اللہ علुंब निजएत की थी मदिना के तरह वापिस आई उनके चार करीब दोस्त होंगे तो इस तरीके से मेरे तेकिक शुरू हुई और मैं दुनिया भर में कोशिश करता हूँ अमन का पैगाम लोगों तक पहुचा है जिया महिसा आप में जो उपनिस्नों का वर्णन किया है उसके साथ में एक लाइन और जड़ता हूँ अहां पर यही लिखा हुआ है कि इस्वर एक ही है वो अमारी सिरीमद बगवद गीता है जिसे हम सिरीमद बगवान की वानी या इस्वर की वानी कहते हैं उसके चैप्टर नमबर 18 स्लोक नमबर 86 में है अनन्या सर्वधर्मान परित्य जम मा में कम सर्णम बरजा अहम त्वाम सरोपाप ते व्यो मोख्षी सामी मा सुचा है उसमें भी एक ही इस्वर की वो रिंगत किया गया तो आप जो कह रहे हैं एकडम सही और एकडम यथारत है कि हमारे हिंदू में एक ही इस्वर की है बागी रूप उमने अने मान दिया है ये एक आस्था कर भी से हो जाता है स्था का रूप, निरा का रूप वह अलग है लेकिन इस्वर को हमारे हैं अभी आपने एकडम ठीक फरमाया है गीता भी हमारी यही कहती है आपकी तक्रीरे काफी टीवी पर भी देखी है पीस्टी उपर कलकत्य में और अमने ऐसा पाया है कि आप इस्लाम के अलावा हिंदू सास्त्रों में भी आपकी बहुत बड़ी आस्था और बहुत बड़ी रूची रखते हैं मेरे में यह जाने के उच्च्चता है कि आपकी यह उच्च्चता हिंदू सास्त के पुर्ती कब आई और क्यों आई इसके वी से मैं मुझे आप से तुदा रिबाब भाईसाब का सवाल है कि उन्होंने मुझे टीवी पे कलकता में कई बार देखा है और यह जाना है कि इसलाम के इलावा मैं दिगर मसाइब के बारे में बात करता हूँ और हिंदू धार में किताबों के बारे में भी मैं इल्म रखता हूँ तो यह पूछना चाहते हैं यह खोईश कब आई और कैसे आई मैं जब मेरा मेडिकल कॉलेज में था तो मैं मुतास्फिर हुआ एक शक्स जिनका नाम था शेक एहमद दिदाद वो सौट आफरिका के थे और वो इसलाम और इसाई मजभ पे महरत रखते थे जब उनकी तक्रीड सुना तो मैं उनके मुतास्फिर हुआ और मैंने कुरान और बाइबल का अलहमदलिल्ला इसलिका तो सबसे पहले मैंने इसलिका बाइबल के बारे में इसलाम और इसायत के बारे में और जब मैं उनसे मिला उन्होंने का कि इसलाम और इसायत पे कई लोग तक्रीड कर चुके और कई किताबे लिख चुके लेकिन हिंदु मदभ और इसलाम के बारे में बोच चंद किताबे हैं उन्होंने दर्खास की कि बेटा इसायत के इलावा दिगर मजाहिब के बारे में मुताला कीजिए और उनको भी बेगाम पोचाईए और जब कुरान मजीद की मैंने आयत पड़ी कुरान मजीद में अल्ला ताला इश्वर कहते है सुलेल इम्रान में तुरा नम्र तीन आयत नम्र चौश्ट में आओ अम उस बात की तरफ जो आप और हम में एकसा है सबसे पहली बात क्या है अल्ला नाबुदा इल्ला कि हम सिर्फ एक इश्वर की इबादत करें वला नुश्य का भी शायी हो कि हम आपस में किसी को शर्रिक न करें तो जब मैंने कुरान मजीद के आयत पड़ी जिसमें लिखा है कि जबी भी आप गेरों से बात करते है तो उस बात की तरफ आओ जो उन में और हम में यकसा है और मदभी किताब में यकसानियत भी है डिफरिंसिस भी है तो मैं कहता हूँ कि कमस कम यकसानियत के उपर तो ममल करे जो डिफरिंसिस है और कल डिसकस करेंगे डिफरेंसिस तो है मैं यह नहीं कहता हूँ नहीं है लेकिन जो यकसानियत है जो आपके किताब धारमी किताब और हमारी किताब में यकसा है तो कमस कम उसके अपर तो अमल करें तो ये सोच लेके शेक दिदास से मुतासिर होके और कुरान मजीद की आयत सुरा नमबर तीन आयत नमबर चौशट जब मैं मेडिकल कॉलिज में था मैंने शुरू किया ये मेरा मिशिन और फिर मैंने तैकीक करने लगा इसायत मजब का तो इतने अच्छे सा मुताला किया था एहमद दिदाद ने कि मुझे ज़्यादा तैकीक करने की जरुवत ने पड़ी लेकिन मैं तैकीक शुरू किया हिंदू मजब के बारे में फिर मैंने हिंदू विद्वान की स्कॉलर्स की किताबे पढ़ने लगी और ढूनने लगा क्या यक्सा है लेकिन कुरान मजीद में क कोई पिच्चर ने कोई स्टैचू ने कोई आइडल ने कोई स्कॉल्प्चर ने तो जब हो हिंदू मजब की किताबों का मताला करते पता चलता है हिंदू मजबी किताब में भी लिखा है खुदा एक है उस खुदा का कोई अक्स ने और भामस फूतरा जो हिंदू इसम का है वो एककम ब्राहम दियोतिया नास्ते नेना नास्ते किंचन भगवान एक ही है दूसरा नहीं है नहीं है नहीं है जरा भी नहीं है There is only one God, not a second one Not at all, not at all, not in the least way तो इस जरीय से मेरा मुताला शुरू हुआ सबसे पहले देखिए करने लगा मैं कि हिंदू मजब की किताब में इश्वर का क्या जिकर है भगवान का क्या जिकर है और पता चला जिस तरीके से कुरान मजद में लिखा है खुदा एक है वही लिखा है हिंदू मजब किताब में जिस तरीके कुरान में लिखा है कोई अक्स ने वो लिखा है हिंदू मजभब में जिस तरीके से गुरान मजद में लिखा है ना वो किसी से जना है ना किसी को जनता है वो ही चीज लिखे हिंदू मजभब किताब में तो मैंने का जो यक्सा है तो इसके अपर अमल क्यों न करे तो इस तरीके से मेरे तैकिक शुरू ही और आस्ते आस्ते तैकिक के बाद पता चला कि हिंदू मजभ में भी लिखा हुआ है कि आउतार आने वाले है आउतार लोग समझते है कि भगवान एक इनसान का रूप लेता है ये एक मानिय है लेकिन सही मानिय है आउ संस्क्रिट में मतलब भगवान खुद नहीं भगवान किसी को भेषता है तो आउतार के सही मानिय है जैसे हम कहते पैगंबर तो भगवान ने ये इशुवन ने कई पैगंबर भीजे और आखरी पैगंबर का जिकर हिंदू मजभी किताब में हैं कई किताबों में वेद में हैं उपनिशद में हैं कई मिसाल दूँगा एक कल्की पुराना में लिखा है कि आखरी जो आउतार आने वाले आखरी पेगंबर वो कल्की आउतार है उनके वालिद के एक खुदा तो मैं दूनने लगा कि हिंदू मजब के किताब में खुदा के बारे में क्या लिखा है जब पढ़ने लगा तो मुक्तलिफ किताबे थे मुक्तलिफ स्कॉलर्स थे मुक्तलिफ स्कॉलर्स को पढ़ने के बाद पता चला कि एक होता है कि मजब को जानना किताबों के सरी और एक मजब के मानने वालों के सरी और एक मजब के मानने वालों के सरी और एक मजब को जानने के लिए मजब के मानने वालों को मत देखो हो सकता है वो मानने वाले खुद नहीं जानते कि उनका मजब क्या कहता है तो मजब को जानने के लिए सबसे बहतरी तरीका है कि मजब की किताबों का मुताला करे तो मैंने हिंदू मजब की किताबों का मुताला करना शुरू किया वेद का, उपनिशत का, भगवत गिता का, रामायन का, माँ भरत का जब मुताला करने लगा तो आम तोर पर जब हम पूछते हैं हिंदू से सबसे पहली बात किमीगी किसर में माने आम हिंदू से पूछते हैं कि कितने बगवान में आप मानते है तो कुछ हिंदू कहेंगे तीन, कुछ कहेंगे सव, कुछ कहेंगे हजार, कुछ कहेंगे तेतीस क्रोर लेकिन अगर आप एक विद्वान हिंदू से पूछेंगे जो अपने हिंदू मजभ का मुताला कर चुका है, मजभी किताबों का मुताला कर चुका है वेद पड़ चुका है तो वो कहेंगा कि हिंदूों को सिर्फ एक खुदा में मानना चाहिए तेकिन आम हिंदू मानता है फिलोसिफी जिसे कहते है पैंथियिजिम आम हिंदू कहता है कि सब कुछ खुदा है पेड़ खुदा है चांद खुदा है सूरज खुदा है इनसान खुदा है साब खुदा है हम मुसल्मान कहते है सब कुछ खुदा का है पेड़ खुदा का है चांद खुदा का है सूरज खुदा का है इनसान खुदा का है साब खुदा का है तो यह एहम फरक है आम हिंदू और आम मुसल्मान में आम हिंदू केते हैं सब कुछ खुदा है हम मुसल्मान केते हैं सब कुछ खुदा का है तो ये फरक के सिर्फ का का अगर ये का के फरक को मिटा ले तो हम हिंदू और मुसल्मान एक हो जाएंगे कैसा करना चाहिए आओम उस बात की तरफ जो आप और हम में यक्सा है तो जब मैं हिंदू मदब की किताबों का मुताला करने लगा तो एक एहन किताब का नाम है उपनिशद उपनिशद में लिखा है छंदो के उपनिशद चैप्टर नमबर छे तक्षिन नमबर दो श्लोका नमबर एक में एककम इविदित्यम खुदा एक है दूसरा नहीं है जब हम पढ़ेंगे स्विता स्वितार उपनिशद चैप्टर नमबर छे श्लोका नमबर नव में नाचस्य कसिज जनितान चदिपा ये संस्कृत कोटिशेने जिसके मानी है उस खुदा उस इश्वर का कोई रब नहीं उस इश्वर के कोई वालदे नहीं उसके उपर कोई नहीं है उसकी वालदा नहीं उसके वालद नहीं है लिकाए स्था स्थार उपनिशद में चैप्टर नमबर चार श्लोका नमबर उननीस में नत्यस्ति पतिम अस्ति, उस इश्वर की कोई प्रतिमा नहीं, प्रतिमा सांस्कृत में होता है अक्स, फोटोग्राफ, पेंटिंग, पिच्चर, आइडल, स्टैच्यू, स्कल्प्चर, नत्यस्ति पतिमा अस्ति, उस इश्वर की कोई प्रतिमा नहीं, कोई अक्स नहीं, कोई पिच्चर नहीं, कोई फोटोग्राफ नहीं, कोई पेंटिंग नहीं, कोई आइडल नहीं, कोई स्कल्प्चर नहीं, कोई स्टैच्यू नहीं और यह आप आगे पढ़ेंगे, यह वही चीज लिखावा यजूर वेद में, वेद हिंदू मदब की सबसे उची किताब है, यजूर वेद में लिखा है, चैप्टर नमबर 32, श्लोका नमबर 3 में, नातस्रिपति मास्ति, उस इशुवर की कोई प्रतिमा नहीं, कोई अक्स न कर वेद लाई यूर नहीं, यह वेद लाएं।